नमस्कार चीन की बाइडिन पर तल्ख टिपणी कहा कमजोर राश्पती कर सकता है जंग अच्छे संबंदों की उम्मीद नहीं खबर है बीजिंग से जहां तिबत की निर्वासिस सरकार के प्रमुक वाइड हाउस पहुचने से भड़का चीन अब अमेरिका के प्रेजिडन्ट इलक्ट जो बाइडन को लेकर हमलावन नजर आ रहा है चीन ने उन अटकलों को खारिच कर दिया है जिनमें बाइडन के कारिये काल में वाशिंग्टन और बीजिंग के बीच अच्छे रिष्टे बंडे की उम्मीद की जा रही थी एक चीनी सलाकार ने कहा है कि निश्चित रूप से जो बाइडन अमेरिका के सबसे कमजोर राश्पती हैं और उनके दौर में संबंद भेतर होना सबसे मुश्किल होगा चीनी सलाकार जेंग यौंग शी ने कहा है कि दोनों देशों और दुनिया को भी फिलहाल यह ब्रहम छोड़ देना चाहिए सलाकार ने कहा है कि बाइडन प्रशासन में दोनों देशों के बीच संबंदों में कोई सुधार होने वाला नहीं है बीजिंग को एक कठिन दौर के लिए तयार रहना चाहिए उन्होंने कहा है कि दोनों देशों के बीच संबंद और तल्क होंगे चीनी सलाकार का यह बयान काफी एहम है चीनी सलाकार ने अपने इस बयान में यह संके दे दिया है कि अमेरिका और चीन के बीच मन मुटाव दो नेताओं के बीच का मामला नहीं है बलकि यह मतभेद वैश्विक चुनोतियों एवं प्रभाव को लेकर है चीन के सलाकार के इस बयान के आखीर च्या नहीं तार्थ है वे कौन से कारण है जो बाइडन प्रशासन में यूँ ही चलते रहेंगे जेंग यौंक्षिया ने कहाए कि निश्चित रूप से जो बाइडन अमेरिका के सबसे कमजोर राष्ट पती है उनके समक्ष घरेलू और राजनईक मौर्चे पर अनेक चुनौतिया विक्राल रूप से खड़ी है उन्होंने कहाए कि बाइडन वाइट हाउस में प्रवेश करने के बाद घरेलू समस्याओं के निस्तारण के बजाए अमरीकी जनता का ध्यान अन्य समस्याओं की और खीचेंगे ऐसे में बाइडन चीन के प्रती अमरीकी जनता की नाराजगी का फाइदा उठा सकते है जेंग ने कहा है कि अमरीकी समाज बिखर रहा बाइडन इसके बारे में कुछ नहीं कर सकते बाइडन के पास अमेरिका की इस आंतरिक समस्या का कोई समधान भी नहीं है वे इस समस्या से ध्यान भटकाने के लिए चीन की और उन्मुक्त हो सकते हैं चीन की दिर्ध कालिक रण नीती पर सलहा देने के लिए अगस्त में राष्ट पती शी चिंग पिंग द्वारा आयोजित एक संगोश्टी में भाग लेने वाले जेंग ने कहा है कि चीन को लेकर अमेरिका में दोनों प्रमुक राज नीतिक दल एकमत हैं जेंग ने अंडर्स्टेंडिंग चाइना कॉनफरेंस में एक साक्षातकार में कहा है कि दोनों देशों के बीच अच्छे पुराने दिन खत्म हो गए है उन्होंने कहा है कि अमरिका कई वर्षों तक कोल्ड वार की मानसिक्ता में रहा है अब भी वै उसी मानसिक्ता के साथ जीना चाता है उसने चीन के साथ भी एक नया कोल्ड वार शुरू किया है जेंग ने कहा है कि कोविड-19 के संचालन अमेरिका और चीन वयापार और मानवा दिकार समित ऐसे तमाम मुद्दे हैं नहां दोनों देशों के बीच गतिरोद बना रहेगा उन्होंने कहा है कि चीन के खिलाफ अमेरिका में 300 से जादा विधेयक है इन विधेयकों को रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक पार्टी की और से तयार किया गया है जेंग ने उधारन पेश करते हुए काई की हौंग कॉंग में मानवा दिकार और लोकतंतर अधिनियम पर रिपब्लिकन से जादा डेमोक्रेटिक पार्टी ने दिल्चस्पी दिखाई थी उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस में चीन के खिलाफ इस परस्ताव का रिपब्लिकन की मार को रूबिया और डेमोक्रेटिक पार्टी की नेतावै अमरीका की होने वाली उपर राश्टपति कमला हैरिस ने पेश किया उन्होंने कहा कि स्विधियक पर राश्टपती ट्रम्प ने अनिच्छा से हस्ताक्षत किये थे बता दे कि चीन तिबबत के मसले पर अमेरिका से खासा नाराज है हौंग कॉंग और ताइवान में चीन को घेंडने के बाद अब केंदरियत तिबबत प्रशासन CTA ने एक बयान में कहाए कि डॉक्टर लोब सौंग सांगाई ने शुकरवार को अमेरिका के वाइट हाउस में परवेश किया केंदरियत तिबबत प्रशासन का पहला राजनीतिक प्रमुख बनना बड़े सम्मान की बात है CTA का कारिया ले भारत के धरमशाला में है CTA के अध्यक्ष सांगाई को तिबबत मामलो के लिए अमेरिका के नम नियुक्त विशेश समन व्यक्त से मुलाकात के लिए शुकरवार को वाइट हाउस आमंतरित किया गया था अमेरिका के विदेश मंतरी माईक पॉम्पियों ने 15 अक्टूबर को वरिश्ट राजनाईक दैस्टो को तिबबत मामलो के लिए विशेश समन व्यक्त किया था डैस्टो अन्य विशो के साथ ही चीन की कम्यूनिस्ट सरकार और दलाई लामा के 20 समवाद आगे बढ़ाने पर ध्यान केंद्रित करेंगे चीन ने दैस्टो के नियूक्ती के आलोचना करते हुए कहाई कि यह तिबबत को अस्तिर्ता परदान करने के उदेशे से की गई, राज नीतिक तिगडम है दैस्टो की नियूक्ती के बाद सांगाई ने उनसे मुलाकात कर तिबबत के हालात पर चर्चा की थी डैस तो सांगाई की मुलाकात के बारे में पूछे जाने पर चीन के विदेश मंतरा लेके प्रवक्ता जाओ लिजी यान ने पिछले महीने एक मीडिया बीफरिंग में कहा है कि शी जॉंग तिबबत के मामले पूरी तरह चीन का आंतरिक विशह है किसी बारी शक्ती को इसमें हस्तक शेप नहीं करना चाहिए धन्डेवाद समचार के बारे में आप अपनी राए कमेंट बॉक्स में ज़रूर दे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले और अधिक तादतरिन खबरों के लिए जुड़े रे प्रकर गूंज ड्यूस डैस के साथ